हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम देखेंगे पर्सन यानी पुरुष क्या है और टाइप्स of person या इसके कितने प्रकार हैं। तो देखते हैं यहाँ पे पर्सन क्या है। पर्सन तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, यानी तीन भागों में बांटा गया है। एक है फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन है। तो पर्सन क्या होता है, मतलब पर्सन यानी पुरुष होता है। पुरुष तीन व्यक्ति है, जैसे फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन है। जैसे यहाँ देखिए, पर्सन बोलने वाला जो होता है, बोलने वाला जो भी होता है वो फर्स्ट पर्सन कहलाएगा। बोलने वाला फर्स्ट पर्सन कहलाएगा, जिससे बोला जाए वह सेकंड पर्सन है और जिसके विषय में चर्चा की जाए वह थर्ड पर्सन कहलाता है। तो यहाँ यही डिफिनीसन है इसका। जैसे बोलने वाला, जैसे मैं बोल रहा हूँ, मैं फर्स्ट पर्सन हो गया, जिससे बोल रहा हूँ वो सेकंड पर्सन हो गया, और जिसके विषय में हम चर्चा कर रहे हैं, कोई भी तीसरा व्यक्ति है वह थर्ड पर्सन है। जिसके विषय में हम चर्चा कर रहे हैं उसकी बातों को, वह थर्ड पर्सन कहलाएगा। तो यहाँ देखते हैं एक एक करके, जैसे फर्स्ट पर्सन क्या होता है, जैसे क्या है, जैसे यहाँ बोलने वाला फर्स्ट पर्सन हो गया, बोलने वाला फर्स्ट पर्सन हो गया। जैसे मैं आई वी, जैसे I am Ram, we play cricket, this is my book, जैसे यह मेरा बुक है, ये सभी क्या हो गया, फर्स्ट पर्सन। दूसरी देखते हैं सेकेंड पर्सन क्या है। सेकेंड पर्सन यानी सेकेंड पर्सन यानी मध्यम पुरुष, जिससे बोला जाए वह सेकेंड पर्सन है। जैसे यू, यू मतलब तुम, तो yours, your, yourself and yourselves इत्यादि जो है वो सेकेंड पर्सन हो गया। The person is the person spoken to as you, yours, your, yourself and yourselves it is are called as the second person. Example में देखते हैं, यू आर माई ब्रदर, मतलब तुम मेरे भाई हो। तो ये क्या है, हम उसको बोल रहे हैं, मतलब दूसरे से, मतलब भाई से हम बोल रहे हैं यू आर माई ब्रदर. तो मैं जो हो वो मैं फर्स्ट पर्सन हो गया और जो मेरा भाई हो सेकेंड पर्सन हो गया। दिस इज योर मोबाइल, यानी यह तुम्हारा मोबाइल है, तो वह जो तुम करके है वो क्या हो गया, सेकेंड पर्सन। तो ये सभी सेकेंड पर्सन के एग्जाम्पल्स हैं। और तीसरा देखते हैं थर्ड पर्सन। थर्ड पर्सन क्या होता है, यही जिसके विषय में कुछ कहा जाए, जैसे जिसके विषय में हम कुछ बोल रहे हैं या जिसके विषय में हम चर्चा कर रहे हैं वही थर्ड पर्सन कहलाएगा। एग्जाम्पल में देखते हैं he, him, himself, she, her, ये सभी क्या है, मतलब ये सभी जो है थर्ड पर्सन है। एग्जाम्पल में ही इज इंटेलिजेंट, मतलब हम किसी और से बोल रहे हैं वह बहुत तेज है। जैसे ही इज इंटेलिजेंट, तो ये क्या हो गया? Third person. Ram is an engineer, मतलब राम एक इंजीनियर है, हम दूसरे से बोल रहे हैं। ये राम जो है थर्ड पर्सन है। तो ये सभी जो था वो थर्ड पर्सन के एग्जाम्पल है। जैसे आई होप इस वीडियो में पर्सन बताया हो आपको समझ में आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।